हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं। एंड आज का हमारा टॉपिक है landusepatterninindia। दोस्तों लास्ट टॉपिक में हम लोगों ने पढ़ा था कि लैंड यूटिलाइजेशन, जिसमें हम लोगों ने एफ एफ एन एल ओ का कॉन्सेप्ट समझा था अच्छे से। आज हम पढ़ेंगे landusepatterninindia। बेसिकली हमारी कंट्री में जो लैंड अवेलेबल है, आपको पता है हमारी कंट्री का, आ, हमारी कंट्री में जो लैंड अवेलेबल है वो 3.28 मिलियन स्क्वायर, स्क्वायर किलोमीटर है। तो इस 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर को हम किस फॉर्म में यूज कर रहे हैं, आइए देखते हैं। So landusepatterninindia, तो सबसे पहले एक क्वेश्चन आता है कि क्या फैक्टर्स हैं, what are the factors which decide कि हम लैंड को किस तरीके से यूज करते हैं या Land Use Pattern को डिसाइड करने वाले फैक्टर्स कौन-कौन से हैं हमारे। तो पहले हम सम, अ, समझते हैं। Broadly there are two factors जो Land Use Pattern को डिसाइड करते हैं, एंड these are, इस पे क्वेश्चन भी आता है, इस पे क्वेश्चन भी आता है, दो नंबर का आता है कि describe the factors which decide और विच, हाँ, which decide land use pattern in India. तो these are physical factors and human factors. इनके एग्जाम्पल्स भी हैं, ये हमारा टू मार्कर क्वेश्चन है, आइए देखते हैं। So the use of land is determined both by physical factors and human factors. So basically there are two factors which decide or determined. Question ऐसे भी आ सकता है, आप लोग समझ जाएंगे, इजी होगा कि और थोड़ा सा चेंज होगा। Describe the factors which determine land use pattern in India और इन एनी कंट्री, राइट। तो हमने देखे दो फैक्टर हैं, फिजिकल फैक्टर है एंड ह्यूमन फैक्टर है। फिजिकल फैक्टर में क्या-क्या होता है? फिजिकल फैक्टर में टोपोग्राफी होती है, क्लाइमेट होता है, सॉइल टाइप होती है। तो आइए देखते हैं कि ये जो topography, soil type and climate होता है वो किस तरीके से लैंड यूज को अफेक्ट करते हैं। तो टोपोग्राफी होगी, वन बाय वन हम समझेंगे। टोपोग्राफी का मतलब क्या होता है? टोपोग्राफी का मतलब होता है कि किसी भी पट-, किसी भी पर्टिकुलर कंट्री में जो लैंड मास अवेलेबल है वो किस फॉर्म में अवेलेबल है। बेसिकली लैंड किन किन फॉर्म्स में अवेलेबल हो, अवेलेबल होती है। ये प्लेन के फॉर्म में हो सकती है, प्लेन लैंड हो सकती है जैसा कि हमारा नॉर्थ इंडिया में है। ये माउंटेन्स के फॉर्म में हो सकती है, ये रिवर्स के फॉर्म में हो सकती है, लैंड मास लेक्स के फॉर्म में हो सकती है, हिल्स हो सकती हैं, वैलीज हो सकती हैं, राइट। तो डिपेंडिंग ऑन दिस, अगर जो पर्टिकुलर लैंड है, अगर किसी जगह की टोपोग्राफी में प्लेन लैंड है तो क्या होगा Landuse Pattern वहां पे? प्लेन लैंड है तो जाहिर सी बात है वहां पे एग्रीकल्चर होगा, वहां पे इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश होंगी, राइट। बट अगर मान लीजिए कहीं का जो लैंड मास है, बेसिकली जो लैंड फॉर्म है, इसे रिलीफ फीचर बोलते हैं, कहीं का जो रिलीफ फीचर वहां पे माउंटेन है, तो जाहिर सी बात है माउंटेन को कैसे यूज करेंगे, वहां पे you know tourism के लिए यूज किया जाता है, राइट। मान लीजिए कहीं का लैंड मास पे ढेर सारे ब्यूटीफुल रिवर्स हैं, तो वह उस, उस लैंड मास को अलग तरीके से यूज किया जाता है। So basically I hope topography का मतलब आप लोग समझ गए। सो दूसरा फैक्टर है हमारा क्लाइमेट। आइए देखते हैं कि क्लाइमेट कैसे अफेक्ट करता है Landuse Pattern को। मान लीजिए कोई एक ऐसा एरिया है जो राजस्थान जैसा टू हॉट है एंड एक ऐसा एरिया है जो लद्दाख जैसा टू कोल्ड है, कोल्ड डेजर्ट है, तो जाहिर सी बात है दोनों जगह का Landuse Pattern बिल्कुल अलग-अलग होगा। तीसरा देखते हैं हमारा तीसरा फिजिकल फैक्टर है जो Landuse Pattern को डिटरमाइन करता है, वो है सॉइल टाइप। अगर मान लीजिए कहीं की सॉइल फर्टाइल है तो जाहिर सी बात है वहां पे एग्रीकल्चर होगी, डिफरेंट वैरायटी ऑफ क्रॉप्स होगी। बट कहीं की लैंड मान लीजिए बैरन है, वेस्ट लैंड है, तो उसके बहुत कम यूजेस होते हैं, हम वहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट बना सकते हैं या you know कोई इंस्टीट्यूशंस बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि जो फिजिकल फैक्टर्स होते हैं वो Landuse Pattern को डिटरमाइन करते हैं। अब हम लोग दूसरा फैक्टर देखेंगे, ह्यूमन फैक्टर्स। तो ह्यूमन फैक्टर्स में क्या-क्या आता है? ह्यूमन फैक्टर्स में आता है population density, technological capability and cultural and traditional, basically culture and tradition. तो ह्यूमन फैक्टर, इसके एग्जाम्पल को हमें याद रखना होगा क्योंकि क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि how mention the factors determining Landuse Pattern with examples. तो हमने देख लिया एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं ह्यूमन फैक्टर में, population density. So population density का मतलब क्या होता है? अगर किसी जगह पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो जाहिर सी बात है वहां का जो लैंड मास है उस पे, लैंड पे बहुत प्रेशर होगा, उस लैंड Resource पे बहुत प्रेशर होगा to feed the large population. तो वहां की ज़्यादा से ज़्यादा लैंड एग्रीकल्चर के लिए डेडिकेटेड होगी एंड आसपास की जिस लैंड पे फॉरेस्ट होगा उस मजबूरी बन जाएगी कि उस फॉरेस्ट को क्लियर करके, जहां पे फॉरेस्ट है उस फॉरेस्ट को क्लियर करके ज़्यादा से ज़्यादा लैंड Resource को एग्रीकल्चर के अंतर्गत अंडर एग्रीकल्चर लाया जाए, राइट। दूसरा देखते हैं, तो यहाँ पे इस तरीके से human factor Landuse Pattern को डिटरमाइन करता है। दूसरा फैक्टर है ह्यूमन में, ह्यूमन फैक्टर में दूसरा फैक्टर है टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी। मान लीजिए एक ऐसी प्लेस है, एक ऐसी जगह है जहां पे खूब टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, टेक्नोलॉजिकली डेवलप्ड एरिया है, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे उस पर्टिकुलर लैंड मास पे या उस पर्टिकुलर लैंड पे एग्रीकल्चर पे बहुत ज़्यादा थ्रस्ट या जोर नहीं दिया जाएगा। वहाँ पे इंडस्ट्रीज डेवलप होंगी, मैन्युफैक्चरिंग हो, होगी, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें मैन्युफैक्चर कराई जाएंगी या सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी। तो वहाँ का Land Use Pattern बिल्कुल अलग होगा in comparison to populous land mass या पॉपुलस प्लेस। अब नेक्स्ट कॉज, नेक्स्ट फैक्टर है हमारा culture and tradition. So culture and tradition भी Land Use Pattern को काफ़ी हद तक अफेक्ट करता है। जिन कल्चर्स और ट्रेडिशंस में रिवर्स को, फॉरेस्ट्स को वैल्यू करते हैं या हॉली मानते हैं, वहाँ पे तो हमें रिवर्स एंड फॉरेस्ट बहुत ही अच्छी कंडीशन में देखने को मिलेंगे। बट जिन कल्चर अच्छी कंडीशन में देखने मिलेंगे और वहाँ पे रिवर्स एंड फॉरेस्ट यानी जितने भी इनको हॉली मानते हैं तो वो बिल्कुल you know उनके साथ छेड़छाड़ बिल्कुल ना के बराबर होते, because they you know they hold it dear, these things are dear to them. तो वहाँ पे हमें बहुत ही अच्छा उनका मेंटेनेंस दिखेगा, रख रखाव दिखेगा। बट एक ऐसा एरिया या एक ऐसा प्लेस या कंट्री या सोसाइटी या कम्युनिटी जहाँ पे रिवर्स को, बेसिक, बेसिकली नेचर को, रिवर्स को, ट्रीज को, प्लांट्स को you know, uh, वो हॉली नहीं मानते या बेसिकली हाई रिगार्ड नहीं है, तो they won't value that much. तो उनके यहाँ हमें ये जो फॉरेस्ट हैं, रिवर्स हैं, उनकी उतनी, आ, तवज्जो या उनकी उतना प्रिजर्वेशन या कंजर्वेशन नहीं दिखेगा। नाउ हमारे ये वाला टॉपिक <clears throat> ओवर होता है। दूसरा जो टॉपिक हम लोग देखने वाले हैं इसी में, बेसिकली इसी टॉपिक में सब टॉपिक जो हो देखने वाले हैं कि जो general land use category, general land use category 1961 and 2014 and 2015, basically जो पर्टिकुलर लैंड हमारे पास अवेलेबल है पूरी कंट्री में, तो हम किन किन कामों के लिए उसको यूज कर रहे हैं। आप लोगों को याद है जो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि लैंड यूटिलाइजेशन वाले में हम लोगों ने एक छोटा सा आ, आ, ट्रिक निकाला था कि लैंड यूटिलाइजेशन को कैसे लर्न करना है, तो उसी की हेल्प से आइए हम यहाँ पे उसे लर्न करते हैं। हम लोगों ने सीखा था <clears throat> हम लोगों ने सीखा था वहाँ पे F F N L O. So basically first F is for forest, right. तो हम फॉरेस्ट से शुरू करते हैं और देखते हैं कि 1960-61 में फॉरेस्ट हमारी कंट्री के टोटल लैंड मास का टोटल जियोग्राफिकल एरिया के कितने परसेंटेज पे फॉरेस्ट था, और 2014-15 में हमारी कंट्री के टोटल जियोग्राफिकल एरिया का कितने परसेंट पे फॉरेस्ट है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो 1961 में हमारे पास ये रहा फॉरेस्ट का येलो वन, 1961 में हमारे पास फॉरेस्ट कितना था, 18.11%। ये बहुत ही ज़रूरी है, इस पर कोई लॉन्ग क्वेश्चन तो नहीं आता, बट ये जो पाई चार्ट है खुद आ सकता है एंड आपको एग्जैक्टली नहीं आएगा, कुछ चीज़ें सारे के सारे you know पूरा F F N L O नहीं आएगा, दो चार दे सकते हैं, देन आपको कहा जाएगा कि आप उसको ध्यान से देखिए और नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए होंगे उनका आंसर आपको देना होगा। तो आइए ध्यान से देखते हैं, कंपेयर करते हैं, बहुत ईजी होता है। तो 1960-61 में कितना था फॉरेस्ट, 18.11% फॉरेस्ट था हमारे पास, और 2014-15 में ये कितना हो गया, 23.3%, यानी टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का जो फॉरेस्ट कवर है वो बढ़ा है। लेकिन दोस्तों जैसा कि हमारी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1952 उसके हिसाब से फॉरेस्ट कितना होना चाहिए, उसके हिसाब से टोटल ज्योग्राफिकल एरिया यानी टोटल ज्योग्राफिकल एरिया हमारा कितना है 3.28 स्क्वायर किलोमीटर, उसका 33% फॉरेस्ट होना चाहिए। तो अभी हम लोगों ने कोशिश जो की है वो थोड़ी सक्सेसफुल भी हुई है, तभी 18% से 23, 23% हुआ है। But we should keep trying, क्योंकि अभी वी आर लैगिंग बिहाइंड, अभी 33% फॉरेस्ट कवर नहीं हो पाया है। आइए दूसरा देखते हैं। दूसरा है हमारा फॉरेस्ट हो गया, दूसरा है हमारा ये land not available for cultivation. उसमें हम लोगों ने दो टाइप्स पढ़े थे, land not available for cultivation में ये दो टाइप्स हम लोगों ने पढ़े थे, barren and uncultivable wasteland and area under non agricultural uses. तो पहले हम barren and un barren and waste land को देखते हैं कि इसके लैंड यूज में क्या पैटर्न आया है। 1960-61 में ये कितना था, दिस वन, ये 18%, 18.10% था, और ये अब खुशी की बात है हमारे लिए, अब ये घट करके 5.5%, यानी ये लैंड हमारी जो बैरन एंड वेस्ट लैंड जो खराब पड़ी थी, इसका मतलब ये हुआ कि हमने उसे यूज में लाया है। दिस इज गुड थिंग, क्योंकि now as far as technology is concerned now we are in a better position.
राइट। टेक्नोलॉजी अच्छी हुई है, साइंटिफिक, साइंटिफिकली भी हम लोगों ने प्रोग्रेस करी है, हमारे साइंटिस्ट ने एग्रीकल्चर के, एग्रीकल्चर के फील्ड में काफ़ी एंड सॉइल हेल्थ के फील्ड में काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन किया है, ये उसका नतीजा है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसी में बेसिकली ये वाला land not available for agriculture में तो पहला टाइप ये था। दूसरा टाइप है area under non agricultural uses. Basically वो लैंड मास जिसपे हम एग्रीकल्चर कर ही नहीं सकते। क्यों? क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हमने उस पर एयरपोर्ट्स बनाए हैं, हमने रोड्स बनाए हैं, हमने railway stations and railway tracks बनाए हैं। अब देखते हैं कि ये एरिया हमारा, इस एरिया में कितने चेंजेस आए हैं लैंड पर, इस, इस तरह के लैंड को यूज करना। तो ये हम देखते हैं ग्रीन वन से है तो ये सिक्सटी सिक्सटी वन में कितना था, सिक्सटी सिक्सटी वन में ये था हमारा four point nine five, four point nine five था, और अब ये बढ़ करके कितना हो गया है eight point seven percent. It means हमारे यहाँ बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर बना है, हमने नई रोड्स बनाई हैं, हमने न्यू इंस्टीट्यूशंस ओपन करे हैं, हमारी सिटीज एक्सपैंड हुई हैं, राइट। ये अच्छी चीज है हमारे लिए। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा आता है <clears throat> तीसरा क्या था जो हम लोगों ने लैंड यूटिलाइजेशन में पढ़ा था, लैंड बेसिकली वो था other uncultivated land. Other uncultivated land book में थर्ड नंबर पे है। ये तीन टाइप की थी जिसमें हम लोगों ने पीएलसी पढ़ा था, याद आ रहा है आप लोगों को। तो फर्स्ट है permanent pasture and grazing land. Basically हम कैटल को फीड करते थे, permanent pasture and grazing land. देखिए, देखते हैं इसके एरिया में क्या चेंजेस आए हैं। सो ये this one, तो permanent pasture and grazing land हमारा सिक्सटी सिक्सटी वन में था four point seven one percent and अब ये हो गया है थ्री पॉइंट थ्री परसेंट। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि जिस लैंड पे जहाँ पे पास्चर या मीडोज हुआ, जहाँ पे हमारे जानवर घास चरने जाते थे, घास चरना you know grazing के लिए आप लोग जानते हैं sheeps, goat, buffalo, rural areas वाले एंड स्टूडेंट ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे एंड अर्बन एरिया वाले भी अच्छे से समझ पाएंगे। अगर आपको लॉर्ड कृष्णा टीवी पे देखा होगा आपने uh, बचपन में अपने फ्रेंड्स के साथ अपने काउस को ग्रेजिंग के लिए ले जाते थे, तो बेसिकली उस एरिया में कमी आई है। अब देखिए, एक तरफ तो हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, जैसा कि आप लोग जानते हैं, now we are number one in terms of population. हमने चाइना को पीछे छोड़ दिया, हमारे पास कुछ तो है प्राउड फील करने के लिए, राइट। बट ये जो बढ़ती हुई पॉपुलेशन है, इसकी जो मिल्क की डिमांड, जाहिर सी बात है पॉपुलेशन बढ़ेगी तो मिल्क की भी डिमांड बढ़ेगी, तो इस बढ़ती हुई मिल्क की डिमांड को हम लोग कैसे पूरा करेंगे, जबकि जानवरों के लिए जरूर मीन्स एनिमल्स के फॉडर के लिए जो प्लेस थी ग्रेजिंग के लिए, फॉडर नहीं बोलेंगे, ग्रेजिंग के लिए जो फील्ड थी वो तो कम हो गई। इसको हम डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे क्योंकि इसका फिर से मेंशन है, पाई चार्ट फटाफट हम लोग समझ लेते हैं, डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारा आता है area under miscellaneous tree crops and groups. हम लोगों ने पढ़ा था आप लोग पिछली वीडियो लैंड यूटिलाइजेशन वाले में कि ऐसी लैंड पे क्या है, miscellaneous tree crops and groups, जिसमें श्रब्स होती हैं, बैम्बू प्लांट होता है, राइट। ये वाला एरिया देखते हैं कितना क्या चेंजेस आए हैं। सो ये वाला हमारा एरिया है, पहले 1.50 था, अब ये कितना हो गया है 1%। बेसिकली इसको भी हम, ये भी कम हुआ, इसका मतलब है इस लैंड को कहीं ना कहीं हम यूज में लाए हैं। अभी इसका आगे हम बढ़ते हैं, अभी आगे हम इसका देखेंगे कि ये कहाँ एडजस्ट हुआ है। नेक्स्ट है हमारा कल्चरेबल वेस्ट लैंड। याद आ रहा है कल्चरेबल वेस्ट लैंड? दोस्तों एक चीज आप लोगों को रिमाइंड कराना चाह रहा था, इसमें ना तीन चीजें हैं जो हम लोगों ने सीखी थी। एक तो हम लोगों ने सीखा था कि करंट फैलो लैंड, दूसरा है जिसपे अब हाँ पहले पहले टर्म्स देखते हैं। एक तो हम लोगों ने देखा था करंट फैलो लैंड, दूसरा हम लोगों ने देखा था other than current fallow land, तीसरा हम लोगों ने देखा था कल्चरेबल वेस्ट लैंड। इन तीनों को समझना जरूरी है। अब जैसे करंट फैलो लैंड कौन सी होती है, जिन पे हमने वन एग्रीकल्चरल ईयर में, मतलब जिन पर हमने एक या एक साल से कम टाइम में उसको अनकल्टिवेटेड, एक साल या उससे कम समय के लिए हमने अनकल्टिवेटेड छोड़ा हुआ है, यानी उस पर कोई एग्रीकल्चर नहीं करी है, ये तो करंट फैलो हो गया। उसके बाद अदर देन करंट फैलो क्या होता है, ऐसा प्लॉट ऑफ लैंड और पीस ऑफ लैंड जिस पे हमने एक साल से पांच साल, यानी एक साल पूरा और पांच साल से कम टाइम के बीच में हमने उस पर कल्टीवेशन ही नहीं करी है, यानी एक साल नहीं किया, दो साल नहीं किया, तीसरे साल कर दिया। बट ऐसी लैंड जिस पर हमने पांच साल से ज्यादा समय हो गए उस पर कल्टीवेशन ही नहीं किया है, अनकल्टिवेटेड पड़ी हुई है, तो ऐसे लैंड को क्या बोलते हैं, ऐसी लैंड बोली जाती है कल्चरेबल वेस्ट लैंड। अब देखते हैं कल्चरेबल वेस्ट लैंड यानी जिन पे हम पांच साल से ज्यादा टाइम हो जाता था उस पर एग्रीकल्चर ही नहीं करते थे, कल्टीवेशन ही नहीं करते थे। आइए देखते हैं उसमें क्या चेंजेस आए हैं। ये 1960-61 में ये 6.23% था हमारे पास, जिसमें हम पांच साल से ज़्यादा एग्रीकल्चर करते ही नहीं थे। अब ये कितना हो गया है 14-15 में, ये हो गया है हमारा 4%। ये हमारे लिए अच्छी बात है, यानी हम उस पर कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं जो पांच साल से ज़्यादा समय तक लैंड अनयूज्ड अनकल्टिवेटेड पड़ी रहती थी, अब हम उस पर कुछ कर रहे हैं, तभी ये चेंज हमें देखने को मिला। 6.23 से कितना रह गया, ये हो गया 4% ओनली। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हमारा आ गया वो फैलो, यानी other than current fallow. Other than current fallow क्या हो गया, वही जिसपे हमने, जिसको वो प्लॉट ऑफ लैंड जिसको हमने एक साल से ज़्यादा और पाँच साल से कम टाइम के लिए छोड़ा हुआ है, उस पर एग्रीकल्चर ही नहीं किया है, तो उसको देखते हैं। ये भी एक तरह की आ, वेस्टेज ही होती थी, बट देखते हैं इसमें हम लोगों ने क्या प्रोग्रेस करी है। पहले ये होता था थ्री पॉइंट साढ़े तीन percent, three and half percent, अब यह है थ्री पॉइंट सिक्स। मतलब ऐसी बहुत ज़्यादा खास चेंज नहीं आया है इसमें। अभी हमें हमारे साइंटिस्ट को और हमें अपनी टेक्नोलॉजी और डेवलप करनी होगी ताकि इस इस लैंड को भी हम जो एक साल से ज़्यादा और पाँच साल से कम तक अनकल्टिवेटेड पड़ी रहती है, अगर इसके कुछ हम ऐसा तरीका निकालें टेक्नोलॉजिकल या साइंटिफिक, तो हमारे लिए अच्छी बात होगी। जो ख़राब लैंड पड़ी है उसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा current fallow land. Current fallow land जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक साल या उससे कम समय के लिए एक वन एग्रीकल्चरल ईयर में एक, एक साल या उससे कम समय के लिए ये फैलो पड़ी रहती है, यानी अनकल्टिवेटेड पड़ी रहती है। तो इसका देखो क्या चेंज आया है। इसमें हम लोगों ने ये पहले 3.73% थी 1960-61 में, अब ये कितनी हो गई हमारी, ये बेसिकली बढ़ गई है, ये बढ़ करके फोर, फोर पॉइंट नाइन परसेंट हो गए, विच इज़ नेगेटिव. हमें इसके लिए भी कुछ करना पड़ेगा क्योंकि इस लैंड को हम एग्रीकल्चर कर सकते हैं। Again scientific and technological intervention is required. अब जो हमारा लास्ट है net sown area, net sown area हमारा पहले 46.26% था, अब कितना है हमारा, ये 45.5% है, यानी नेट सोन एरिया में भी कमी आई है, तो इस पे भी ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है, right. Now will if friends if any doubt kindly comment. चलिए हम नेक्स्ट uh, स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं कि क्या है उस पर। बेसिकली जो हम लोगों ने पाई चार्ट में पढ़ा हुआ है वही उसी की डिटेल्स है, बट इस इन सब लाइंस पे वन मार्कर या टू मार्कर क्वेश्चन बन सकते हैं, तो उसे हम अच्छे से पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे। आइए देखते हैं।
So friends, as you know, total geographical area of India is 3.28 million square kilometre. MCQs में आ सकता है, हालांकि मुझे पता है आप लोगों को आता है, फिर भी थोड़ा एक बार क्लियर कर लेते हैं, अच्छे से ध्यान दे लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा point, land use data however is available only for 93%। Means हमारी कंट्री का जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें से हमारे पास हिसाब किताब केवल 93% का ही है। अब आप कहोगे सर पूरा जो 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है उसमें का उसका केवल 93% ही क्यों, 100% लैंड का लेखा जोखा या अकाउंट हमारे पास क्यों नहीं है, हम अपनी 100% लैंड पे क्या कर रहे हैं? इस, उसके दो रीजंस हैं फ्रेंड्स। उसके दो रीजन ये हैं। पहला रीजन है हमारा because the land use reporting for most of the north east states except Assam has not been done. Basically जो सर्वे होता है, जैसे हम लोगों ने पढ़ा था ना उस वाले टॉपिक में कि हम पहले क्या करते हैं, रिसोर्सेज का सर्वे करते हैं, फिर मैपिंग कर, मैपिंग करते हैं और फिर अवेलेबल क्वांटिटी एंड क्वांटिटी को एस्टिमेट करते हैं, फिर मेजर करते हैं, राइट। तो ये जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, देखिए जो ग्रीन एरिया में है आसाम, केवल आसाम का ही हमें हमारे पास अकाउंट्स अवेलेबल है कि ये आसाम में जो लैंड अवेलेबल है टोटल, कहाँ पे फॉरेस्ट है, कितने पे बिल्डिंग्स हैं, स्कूल्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, कहाँ पे फैलो लैंड है, राइट, कितनी लैंड पे एग्रीकल्चर होती है। ओनली आसाम का रिकॉर्ड है हमारे पास। बाकी इन सारे स्टेट्स का, चाहे आपका त्रिपुरा हुआ, चाहे मिजोरम हुआ, मेघालय हुआ, बेसिकली आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि सेवन सिस्टर्स में से केवल एक आसाम का पूरा लैंड रिकॉर्ड हमारे पास अवेलेबल है कि वो किस लैंड को किस फॉर्म में यूज कर रहे हैं, कहाँ, राइट। इसका पहला रीजन तो ये हो गया कि क्यों 93% लैंड का ही हमारे पास अकाउंट अवेलेबल है, लेखा जोखा अवेलेबल है। दूसरा रीजन है फ्रेंड्स, ये इस पे एक क्वेश्चन भी बन सकता है, तो ये ये पूरा ये पूरा एक टॉपिक हो गया हमारा, इस पे जो क्वेश्चन बन सकता है। मोर ओवर दूसरा रीजन, ये पहला रीजन हो गया कि हमारे पास 93% लैंड का ही अकाउंट्स क्यों अवेलेबल है। पहला रीजन तो हो गया कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो सेवन सिस्टर्स हैं उसमें केवल आसाम का ही लैंड रिकॉर्ड हमें अवेलेबल है। अभी उस बाकी स्टेट्स का, बाकी जो छह स्टेट्स हैं नॉर्थ स्टेट में, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो हैं बाकी सिक्स के, उनका लैंड रिकॉर्ड हमारे पास अभी अवेलेबल नहीं, वो किया जाना है। Government of India will do sooner और लेटर।
Some areas of Jammu and Kashmir occupied by two countries, friends आप लोग जानते हैं पाकिस्तान एंड चाइना। अब जिस टेरिटरी पे पाकिस्तान और चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया है तो उसका लैंड रिकॉर्ड तो हम you know उनको भगाएँ मार के वहाँ से तभी अवेलेबल होगा। अब वो होगा, डेफिनेटली होगा, थोड़ा सा टाइम लग सकता है, राइट। तो यहाँ पे देखते हैं, ये देखिए हमारा जम्मू एंड कश्मीर का ये मैप है। ये जम्मू एंड कश्मीर का जो रेड में है, ये जम्मू एंड कश्मीर का मैप है। आइए देखते हैं कि चाइना और पाकिस्तान ने किन एरियाज पे को ऑक्यूपाई कर रखा है। ये देखिए जो ग्रीन वाला है, आप लोगों को दिख रहा होगा, ये जो ग्रीन वाला एरिया है जम्मू एंड कश्मीर का, इस पर पाकिस्तान ने लिखा भी है पा, पाक पीओके बोलते हैं इसे, पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, पाकिस्तान ने कब्जा किया हुआ है। दूसरा है हमारा, ये देखिए, दूसरा है हमारा वो एरिया जिसपे चाइना ने कब्जा किया हुआ है and which is called Aksai Chin, Aksai Chin POK. इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि पीओके एंड अक्साई चीन का जो एरिया है उसका लैंड रिकॉर्ड हमारे पास अवेलेबल नहीं है। दूसरा रीजन ये हो गया। पहला रीजन हो गया कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में out of seven states only Assam का लैंड रिकॉर्ड हमारे पास अवेलेबल है, इसीलिए ओनली 93% लैंड का ही रिकॉर्ड हमारे पास अवेलेबल है। तो हम आगे बढ़ते हैं एंड हम देखते हैं कि और क्या-क्या लैंड को हम किस फॉर्म में यूज कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा the land under permanent, permanent pasture has also decreased. हम लोगों ने अभी पाई चार्ट में देखा था, अब हम, और हम मैंने आप लोगों से प्रॉमिस भी किया था कि डिटेल में समझेंगे। तो जो लैंड थी परमानेंट पास्चर के लिए, पास्चर के लिए, परमानेंट पास्चर के, के अंडर में जो लैंड आती थी, जो परसेंटेज थी वो कम हो गई है। So how are we, how are we able to feed our huge cattle population keeping increasing demand of milk and milk products in mind? तो पहले से क्या हुआ कि जब हमारी कंट्री को जब फ्रीडम मिली थी तो एग्रीकल्चर के फील्ड में इतना काम नहीं हुआ था बेसिकली। अब, अब क्या हो गया है उसे समझ लेते हैं। अब हमारे पास बेटर इरिगेशन फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, कैनल्स गवर्नमेंट ने काफ़ी स्पीड से काम किया है आज़ादी के बाद, हमारे पास कैनल्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल है इरिगेशन के लिए। फार्मर्स को गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया है ट्यूबवेल्स के लिए, गवर्नमेंट कुछ फंड्स कुछ हेल्प करती है। तो अब बेटर इरिगेशन फैसिलिटी होने की वजह से पहले फार्मर किस पे डिपेंडेंट था, ओनली मानसून पे। अब चूंकि बेटर इरिगेशन फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो गई है तो राबी में तो आपको पता है पैडी होता है, तो पैडी का जो स्टॉक होता है उसे एज अ फॉडर इस्तेमाल किया जा रहा है। खारिफ में आप लोग जानते हैं वीट होता है, गेहूं होता है, तो उसे हिंदी में बोलते हैं भूसा।
तो जो वीट है, वीट का जो स्टॉक होता है उसको भी हम एनिमल्स को, उस पर भी हम एनिमल्स को फीड करते हैं। तो राबी हो गया, खारिफ हो गया, जायद। जायद के सीजन में कुछ ऐसा हाइब्रिड प्लांट्स ग्रो करे गए हैं, हमारे हमारी कंट्री के साइंटिस्ट ने किया है, जो ग्रीन फॉडर के काम में आती है। तो इस तरीके से जो परमानेंट पैस्चर में जो लैंड डिक्रीज हुई है उसको इस तरीके से मेकअप किया गया है हमारे ह्यूज कैटल पॉपुलेशन को फीड करने के लिए। तो क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट है हमारा, सो इस तरीके से हमने मेंटेन किया है लैंड अंडर परमानेंट पास्चर अगर जो डिक्रीज हुई है। नेक्स्ट है हमारा most of the other than other than current fallow lands are either of the, इसीलिए तो हम एक साल से ज़्यादा हो जाता है, दो साल से ज़्यादा हो जाता है, तीन साल से ज़्यादा होता है, उस पर एग्रीकल्चर नहीं कर पाते। क्यों क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि ये जो लैंड है other than current fallow land है पुअर क्वालिटी की है, या अगर हम उस पर एग्रीकल्चर करते ही भी हैं तो the cost of cultivation of such land is very high. For example अगर हम other than current fallow land पे एग्रीकल्चर करने में 5000 की इनपुट कॉस्ट लगा रहे हैं और आउटपुट जो मुझे हमें मिल रहा है वो मिल रहा है 2000 का, तो तो बेवकूफ़ी हो जाएगी, कौन करना चाहेगा ऐसा, राइट। इसलिए इतने आ, सालों तक, ज़्यादा सालों तक इसे फैलो रखा जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, hence these lands are cultivated only once और twice in about two to three years. दो तीन साल में एक या दो ही बार, क्योंकि लैंड में ना फर्टिलिटी भी काफ़ी कम होती है और इरिगेशन फैसिलिटीज़ भी नहीं होती है इन एरियाज में। आगे हम बढ़ते हैं, if these areas included in the net sown area NSA, अगर जो other than current fallow land है, यानी जिन पे हम एक साल से ज़्यादा या पाँच साल से तक कम तक खेती नहीं करते हैं, कल्टीवेशन नहीं करते, अगर इसको हम नेट सोन एरिया में ऐड कर लें तो क्या होगा? The net sown area, then the percentage of net sown area in India comes to about 54%, comes to about 54% of the total reporting area, right? अब हम लोग आगे मूव करते हैं एंड ये तो हमारा क्लियर ही हो गया है। नेक्स्ट है हमारा टॉपिक इज द सेम. इसमें छोटे छोटे मैंने जानबूझ करके छोटे छोटे पॉइंट्स बना लिए हैं ताकि जो पूरा एफ एफ एन एल हो है उन सबको छोटे छोटे पॉइंट्स हमने डिवाइड कर लें ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। सो नेक्स्ट है हमारा Variation in net sown area, ये भी ना पूरा एक टॉपिक ही है, मैं इसे मार्क कर रहा हूं। नेट सोन एरिया ये वाला देखिए, ये पहला पॉइंट एंड दूसरा पॉइंट। बेसिकली जो नेट सोन एरिया है वो हमारी पूरी कंट्री में एक जैसा नहीं है। कहीं पे नेट सोन एरिया, कहीं पे नेट सोन एरिया क्या होता है याद है आप लोगों को ना? नेट सोन एरिया वो एरिया होता है जिसपे, जिस पर हम वन एग्रीकल्चरल ईयर में, यानी जुलाई से लेकर के फर्स्ट जुलाई से लेकर के थर्टी जून तक वन क्रॉप ग्रो करते हैं और हार्वेस्ट करते हैं, यानी वन क्रॉप करते ही करते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या वेरिएशन है? The pattern of net sown area varies greatly from one state to another. कुछ स्टेट्स हैं हमारे पास जैसे पंजाब एंड हरियाणा, वहां पे तो 80% नेट सोन एरिया कितना है? 80%। दूसरी तरफ Arunachal Pradesh only 10%। Why is this difference? क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में जो रिलीफ फीचर है आप जानते हैं, वहां पे रिवर्स हैं, माउंटेन्स हैं, फॉरेस्ट्स हैं, राइट। तो वहां पे एग्रीकल्चर करना is quite tough in comparison to जैसे यूपी हो गया, बिहार हो गया, इनके जो प्लेन्स में एग्रीकल्चर करना काफ़ी आसान होता है। बेसिकली नॉर्थ में, नॉर्थ इंडिया में प्लेन ज़्यादा आप लोग जानते हैं, वहाँ एग्रीकल्चर करना कंपेरेटिवली काफ़ी ईजी है। <clears throat> तो एक, एक बार देख लेते हैं। It is over 80%, 80% of the total area in Punjab and Haryana. इसका मतलब ये हुआ कि पंजाब और हरियाणा में नेट, नेट सोन एरिया ज़्यादा है, यानी एग्रीकल्चर काफ़ी इंटेंसिवली किया जाता है, राइट। जबकि यही परसेंटेज कितना हो जाता है? 10% in Arunachal Pradesh, Mizoram, Manipur and Andaman Nicobar islands. Andaman Nicobar islands में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, इस वजह से आप वन एग्रीकल्चरल में, वन एग्रीकल्चरल ईयर में जो थ्री क्रॉप्स हम लेते हैं या ग्रो करते हैं वो नहीं कर पाते। ठीक है, तो इस पर क्वेश्चन आ सकता है कि why is net sown, why does net sown area vary from state, from one state to another. तो आप लोग समझ सकते हैं केवल इसमें बहुत ईजी एक कंपैरिजन हुआ है नॉर्थ इन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स का और एक कंपेयर दूसरी तरफ है हरियाणा एंड पंजाब। नेक्स्ट हम देखते हैं फॉरेस्ट। हम फॉरेस्ट को कैसे यूज कर रहे हैं, फॉरेस्ट को, फॉरेस्ट को हम कैसे यूज कर रहे हैं देखते हैं। पिछले तो हम पिछले पाई चार्ट में हम लोग पढ़ रहे थे ना फॉरेस्ट के बारे में, तो ये पूरा एक सब टॉपिक बनता है फॉरेस्ट पे जो क्वेश्चन आएगा। आइए पढ़ते हैं इसे। Forest are in the country far lower than the desired 33। याद है आप लोगों को, हम लोग पढ़ रहे थे ना कि जो फॉरेस्ट कवर है हमारा वो बढ़ करके 23.4 या 20, 23 या 24% हम मान सकते हैं, लेकिन अब भी हम लोग पीछे हैं। क्यों पीछे हैं? क्योंकि हमारी नेशनल, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी क्या बोलती है 1952 वाली, कि टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का फॉरेस्ट कवर कितना होना चाहिए, 33%, और है अभी कितना, 23 या 24% हम मान सकते हैं। So forest are in the country far lower than the desired 33% of geographical area as it was outlined in the National Forest Policy of 1952. Next देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट। अब फॉरेस्ट की जरूरत क्या है, why are the forest important forest, we all know, फिर भी एक बार देखते हैं। It was considered essential for maintenance of ecological balance. आप लोग जानते हैं forests are called the lungs of the earth. Forest water cycle को भी और रेन साइकिल को भी अफेक्ट करते हैं, right. And forest carbon dioxide and oxygen के बैलेंस को भी मेंटेन करते हैं। बेसिकली हम लोग जो इतना कचरा फैला रहे हैं, अगर फॉरेस्ट ना हो, फॉरेस्ट तो हमारे लिए दो तरीके से हेल्पफुल है ना। एक तो हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन करते हैं by you know sucking up, by using the कचरा we create, you know carbon dioxide and all. तो इस पे ये हो गया। एंड ये तो पहला फैक्टर हो गया जो सबके लिए है, पूरी यू नो ह्यूमन बींग्स के लिए। बट एक ऐसी, कुछ ऐसी कम्युनिटीज होती हैं जो टोटली आज भी जो टोटली फॉरेस्ट पे ही डिपेंडेंट होती हैं। दो एग्जांपल मैं आपको दूंगा। एक तो आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की जो टोटल ट्राइबल पॉपुलेशन उसका 60% आज भी फॉरेस्ट पे ही डिपेंडेंट है। वो, वो फॉरेस्ट के ही आसपास रहते हैं, फॉरेस्ट प्रोड्यूस को ही मार्केट में सेल करते हैं, वही उनकी लाइवलीहुड है, वही वो एग्रीकल्चर करते हैं। उड़ीसा का एग्जाम्पल ले सकते हैं। उड़ीसा में भी जो एसटी जिसे बोलते हैं, जिसे शेड्यूल्ड ट्राइब बोलते हैं, ज़्यादातर शेड्यूल्ड ट्राइब्स उड़ीसा के आज भी जंगलों में ही रहते हैं या जंगलों के आसपास रहते हैं और उन्हीं फॉरेस्ट प्रोड्यूस को लोकल मार्केट्स में सेल करते हैं और वही उनकी लाइवलीहुड है। तो आप लोग दो एग्जाम्पल जरूर दे सकते हैं इसमें, इस वाले पॉइंट में, कि the livelihood of millions of people who live on the fringes, on the fringes मतलब फॉरेस्ट के आसपास, of these forest depend upon it, अपनी लाइवलीहुड के लिए वो कंप्लीटली फॉरेस्ट पे डिपेंड करते हैं। तो इन दो रीजंस की वजह से हमें अपने फॉरेस्ट को यू नो प्रोटेक्टेड रखना होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा a part of the land is termed as waste land.
जो एफ एफ एन एल ओ में हम लोगों ने पढ़ा था, basically the land not available for agriculture के दो टाइप्स थे, जिसमें बैरन और वेस्ट लैंड थे, और दूसरों में था जहाँ पे हमने रोड्स बना रखे हैं, हॉस्पिटल्स बना रखे हैं, स्कूल्स बना रखे हैं, बिल्डिंग्स, मॉल्स बना रखे हैं, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस बना कर रखे हैं वो। तो देखते हैं, a part of the land is termed as waste land and land put to non other non agricultural uses. तो अदर नॉन एग्रीकल्चर वही हो गया, मॉल्स बना रखे हैं, हॉस्पिटल्स, स्कूल्स एंड ऑल, वो तो एग्रीकल्चर के लिए अवेलेबल है ही नहीं। नेक्स्ट है हमारा वेस्ट लैंड इंक्लूड्स, हाँ ये इसी का हम लोग समझ रहे हैं डिटेल। ये जो वेस्ट लैंड है और ये जो land put to non agricultural uses है, इसी की डिटेल देख रहे हैं। So waste land includes rocky, कंकरीली पथरीली, यानी सॉइल तो होती है बट उसमें बहुत ज़्यादा यू नो कंकड़ पत्थर होते हैं, तो उस पर आप you know क्रॉप नहीं ग्रो कर सकते हो। Waste land includes rocky arid, एक तो वेस्ट लैंड में क्या हो, रॉकी हो गई, एरिड मतलब ड्राई एरियाज जहाँ पे रेन भी कम होती है और इरिगेशन की फैसिलिटीज भी, मतलब ड्राई एरियाज राजस्थान में ज़्यादा है, arid and desert areas. And ये तो हो गया इसका वेस्ट लैंड का एग्जाम्पल हो गया rocky, arid and desert areas. And इसका example land put to other non agriculture uses में क्या क्या आ गया, इंक्लूड सेटलमेंट्स, जैसे हम मैंने बोला कि आ, हम लोग ने मॉल्स बना रखे हैं, हॉस्पिटल्स बना रखे हैं, हमने अपनी ह्यूमन सेटलमेंट्स भी तो बना रखी है, उस लैंड पे भी हम एग्रीकल्चर नहीं कर सकते। सो सेटलमेंट्स हो गया, हमने रोड्स बना रखी हैं, जैसे कि हम लोगों ने एग्जाम्पल पहले ही समझा, रेलवेज बना रखी हैं और इंडस्ट्रीज हम लोगों ने खड़ी कर रखी हैं। सो बेसिकली इसे हम अच्छे से देख सकते हैं। इंक्लूड्स ह्यूमन सेटलमेंट्स हो गई, हमारे मोहल्ले हो गए, कॉलोनी हो गई, रोड्स बना रखे हैं हमने, हमने रेलवेज बना रखी है, इंडस्ट्री खड़ी कर रखी है, हमें ट्रांसपोर्ट वही रोड हो गया, कम्युनिकेशन सिस्टम भी खड़ा कर रखा है। Now will move move to the next slide and see what all is there. ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, हमारी कंट्री में इस बात को लेकर के अवेयरनेस बहुत कम है। बेसिकली आप लोगों ने सुना होगा कि बोलते हैं पेरेंट्स अपने बच्चों को पढ़ाई कर ले, पढ़ाई कर ले, नहीं तो रूरल एरिया में ऐसा बोलते हैं खेती करनी पड़ेगी। बेसिकली अगर आपने पढ़ लिया तो खेती नहीं करनी पड़ेगी। ये बड़ा ही आ, मतलब बड़ा ही आयरनी है। हमारी कंट्री में अब पढ़े लिखे फार्मर्स की ज़रूरत है। दो फील्ड्स में पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा, एक तो पॉलिटिक्स में और एक फार्मिंग में। फिर भारत को, हमारी कंट्री को फिर यू नो रॉकेट की स्पीड से प्रोग्रेस करेगी अगर पॉलिटिक्स में सारे पढ़े लिखे लोग आए एंड फार्मिंग में सारे पढ़े लिखे लोग आए, तो मतलब कंट्री का तो फेस ही बदल जाएगा। सुपर पावर बन, बन चूंकि हमारे रिसोर्सेज की कमी नहीं है, सुपर पावर, दुनिया का सुपर पावर बनने में अमेरिका जैसा यू नो टाइम नहीं लगेगा। एंड इट्स चेंजिंग। पॉलिटिक्स में भी पढ़े लिखे लोग आ रहे हैं। खैर हम यहाँ पे पॉलिटिक्स की बात नहीं करेंगे, हम एग्रीकल्चर की ही बात करेंगे कि अगर एग्रीकल्चर में अब बोलते हैं भाई जो पढ़ा लिखा नहीं वो एग्रीकल्चर करेगा। अच्छा, आज हमारे किसान, ऐसा नहीं, मैं मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि हमारे देश के सारे जो किसान हैं सारे के सारे यू नो कम पढ़े लिखे हैं या नहीं पढ़े लिखे हैं। Few of them are you know educated, but उतने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि ना हमारे हमारे कंट्री में ना फार्मर्स को अवेयरनेस थोड़ी सी कम है। अब देखिए, जैसे हम कार यूज़ करते हैं, हम हाउस यूज़ करते हैं, तो हम हाउस का भी दो साल, तीन साल, चार साल में रेनोवेशन कराते हैं या हर दीपावली पे वाइट वॉश कराते हैं कराते हैं, कार की सर्विस कराते ही कराते हैं। लेकिन हम लैंड, चूंकि अवेयरनेस नहीं है, उनको लगता है ठीक है राबी की क्रॉप करी, फिर खारीफ की कर दी, फिर जायद की कर दी, यानी लैंड से हम लिए जा रहे हैं, बट लैंड की या सॉइल की हेल्थ के लिए हम कुछ नहीं कर रहे हैं। तो ये बड़ा ही अनफॉर्चुनेट है। अच्छी चीज़ ये है कि अवेयरनेस बढ़ रही है एंड चीज़ें good things are changing for better. आइए देखते हैं what all is there in this slide. So continuous use of land over a long period of time without taking appropriate measures to conserve and manage it has resulted in land degradation. अब देखो हम लोग क्या कर रहे हैं, एक छोटे एग्जांपल से समझते हैं। देखो, लैंड से ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप पाने के लिए ज़रूरी भी है, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, लार्ज पॉपुलेशन है, उसको फीड करने के लिए एंड प्रॉफिट मेकिंग का भी मोटिव होता है। हम उसमें लैंड में फर्टिलाइज़र ऐड कर रहे हैं, पेस्टिसाइड ऐड कर रहे हैं, इंसेक्टिसाइड ऐड कर रहे हैं। ये लैंड को भी हार्म कर रहे हैं और हम जो उस पर्टिकुलर क्रॉप को कंज्यूम कर रहे हैं, हम लोग हम लोगों के भी हेल्थ, ये one of the causes of the cancer है, क्योंकि इतना अमाउंट, लार्ज अमाउंट में हम लोग केमिकल इनपुट दे रहे हैं एग्रीकल्चर में, राइट। इसीलिए अब organic agriculture and organic food पे लोग जो अवेयर हैं, जो फार्मर्स अवेयर हैं, वो ऑर्गेनिक बैक टू बेसिक्स, जो यू नो एनिमल्स का जो डंग होता है उसे इंस्टेड ऑफ, जो लोग अवेयर हो गए हैं और अवेयर हो गए हैं साथ साथ जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो लोगों ने अब शुरू कर दिया है, वो लोग ऑर्गेनिक फूड कंज्यूम करते हैं एंड ऑर्गेनिकली फार्मर्स wheat, rice and means जो क्रॉप्स एंड फ्रूट्स हम कंज्यूम करते हैं उसको ग्रो कर रहे हैं। This is very good sign for all of us. लेकिन for most of the population, few few people को ये फैसिलिटी अवेलेबल है, for most of the population still organic food is a you know dream come true है। ज़्यादातर लोगों को तो अवेयरनेस ही नहीं है, राइट। सो बेसिकली हमारे लैंड की हेल्थ को भी हमें ध्यान में रखना होगा, क्योंकि लैंड बहुत तेज़ी से डिग्रेड हो रही है, which is, which is not good for any of us. आइए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। This in turn has serious repercussions और results on society and environment. Basically land degradation हो रहा है तो बेसिकली जब देखो ये जो हम इंसेक्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड ऐड करते हैं बारिश के थ्रू, वही insecticide, pesticide and chemical you know वो सीप थ्रू होकर के हमारे अंडरग्राउंड वाटर लैंड को तो डिग्रेड कर ही रहा है। हमारे वही बारिश में बहुत, मानसून सीजन में बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो वो सीप थ्रू करके अंडरग्राउंड वाटर को भी पोल्यूट कर रहा है, जो रिवर यानी किसी भी वाटर बॉडी में जाता है वहाँ उसको भी कंटामिनेट कर रहा है। तो हमारे एंड उससे क्या होगा, अगर वाटर बॉडी में क्या हुआ, अगर वाटर बॉडी में वो केमिकल लेडन पानी गया तो क्या होगा, उससे जो मरीन लाइफ है यानी जो फिश है एंड अदर मरीन लाइफ है उसके हेल्थ पे असर पड़ेगा। इस तरीके से हमारी इकोलॉजिकल बैलेंस बहुत गड़बड़ हो जाएगी। अब देख, देखते हैं, अब देखिए उन्होंने इस पिक्चर में हम देखते हैं, ये फार्मर हैं हमारे कंट्री के, इन्होंने कोई क्रॉप सो करी हुई है, बट देखिए लैंड डिग्रेड हो गई है। अगर इस तरीके से अगर लैंड हो जाती है तो क्या होता है, जो क्रॉप की जो रूट्स होती हैं वो खुल जाती हैं and crop will die and dry, खराब हो जाएगी। अब देखिए गवर्नमेंट ने काफ़ी अवेयरनेस फैलाने की कोशिश करी है। ये जो आपको जितना भी कलर में दिख रहा है ये सारा लैंड कुछ तो बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो चुकी है, कुछ कम डिग्रेड हुई है। बेसिकली लैंड डिग्रेड हो रही है काफ़ी तेज़ी से, क्योंकि काफ़ी समय से हम आज़ादी के बाद से ही ग्रीन रेवोल्यूशन हम लोगों ने चलाया था, तो जाहिर सी बात है हम लोग food, in terms of food तो ग्रीन रेवोल्यूशन जानते होंगे आप, आप लोग, इन टर्म्स ऑफ फूड तो हम लोग सेल्फ सफिशिएंट हो गए, लेकिन उसके बदले में क्या हुआ, हमारे लैंड की या सॉइल की हेल्थ काफ़ी कमज़ोर हो गई है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।